दिल्ली सरकार ने फैसला किया है कि Coaching Centres को रेगुलेट करने के लिए वो कानून लेकर आएंगे और इस घोषणा के तुरंत बाद छात्रों से जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ दिल्ली सरकार ने अपनी पहली बैठक भी की है। अभी बैठक से ही छात्र निकल के आए हैं। आपका क्या नाम है, कहाँ से हैं, क्या किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं आप?
जी, मेरा नाम आयुष राज तिवारी है। मैं ओल्ड राजेंद्र नगर से आया हूँ। मैं वहाँ पे पिछले एक साल से यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहा हूँ।
ठीक है, आ, मीटिंग हुई आपकी मंत्री जी के साथ में, क्या उन्होंने कहा, आप आप लोगों ने क्या कहा?
वहाँ पे हमारी मीटिंग हुई, काफ़ी देर तक मीटिंग चली, लगभग एक डेढ़ घंटे के करीबन।
हाँ।
वहाँ पे मीटिंग के दौरान उन्होंने हमसे हमारी पूरी प्रॉब्लम्स के बारे में पूछा, हमें वहाँ पे क्या प्रॉब्लम्स आ रही है, क्या दिक्कतें आ रही हैं, छोटी से लेके हर बड़ी प्रॉब्लम्स तक डिस्कशन हुआ। हमने भी अपनी बातें रखी, हमें कहाँ पे क्या दिक्कतें आ रही हैं।
हाँ।
दोनों तरफ अच्छा डुअल टोन कन्वर्सेशन हुआ, अपने बातें रखी और फिर सॉल्यूशन कैसे निकाला जाए ये सब भी बातें हुई। तो कन्वर्सेशन काफ़ी अच्छा रहा।
अच्छा, ठीक है। इस तरह के कानून के बारे में क्या आपने पहले सोचा था और ये जो सरकार लाने की बात कर रही है इसको कैसे देखते हैं आप?
ये अभी तक तो पहली बार कोई गवर्नमेंट कर रही है ऐसा। अभी ऐसे तक अभी कितनी बार भी डिजास्टर्स में भी किसी ने ऐसा नहीं करा है किसी गवर्नमेंट ने, लेकिन दिल्ली गवर्नमेंट का ये पहला मूव है।
हाँ,
वो बोल रहे हैं कि एक कमेटी बनाएंगे, एक उन्होंने ईमेल भी निकाला है, इस पर हमें सारी रिपोर्ट करनी है रूल्स एंड रेगुलेशन के लिए। तो ये पहली बार हो रहा है। अच्छा,
कमेटी मतलब जिस जिसमें आप लोग भी होंगे, ये कहा है उन्होंने?
उन्होंने बोला है कि यूपी से Aspirants को भी रखा जाएगा, क्योंकि ग्रास रूट लेवल पर तो हम ही बताएंगे कि क्या हम प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं राजेंद्र नगर में रह के।
अच्छा, आपने क्या नाम बताया जी?
आर्यन जैन।
आ, आप भी यूपीएससी तैयारी कर रहे हैं, राजेंद्र नगर में है, ठीक है।
हाँ हाँ।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम यश पाटिल है, महाराष्ट्र से हूँ। पिछले आठ महीने से ओ आर एन में हूँ मैं, ओल्ड राजेंद्र नगर।
ओल्ड राजेंद्र नगर में, ठीक है।
यस यस
किस तरह की तैयारी आप, किस तरह की समस्याएं आप फेस कर रहे हैं जो आपने यहाँ पर रखी, उनको बताया ताकि सरकार को पता चले कि कानून किस तरह का होना चाहिए?
हमने सारी प्रॉब्लम बताई, जैसे पानी की, पानी नहीं आता है, वो वायरिंग का प्रॉब्लम हो गया है, करंट का प्रॉब्लम हो गया है, सारे तरह के, कि वहाँ पे फूड इन्फ्लेशन अलग ही लेवल चलता है, रेंट का प्रॉब्लम बताया, ब्रोकर का प्रॉब्लम सारा बताया।
हाँ। हाँ।
तो उन्होंने अच्छे से सबका सुन लिया।
हाँ।
बट यही है कि ये रिस्पॉन्स है, ये पहले होना चाहिए था।
हाँ,
अब बाकी की चीज़ ये तो होने के बाद रिस्पॉन्स है, तो आगे कुछ ऐसी चीज़ें ना हो उसके लिए प्रोएक्टिवली देखा जाए तो सही होगा। सॉरी,
ठीक है। तो आपको लग रहा है कि इस तरह का कुछ अगर कुछ सोचा गया इससे कुछ समाधान होगा आगे के लिए, या लग रहा है कि खाली जुबानी जमा खर्च हो रहा है?
जी, इस बार तो मतलब भारी लेवल पे एक्शन लिया गया है, हमें यहाँ पे इनवाइट किया गया, मतलब काफ़ी मीडिया भी आई है, काफ़ी लोग भी आए, एक्शन लिया गया, तो इस बार समाधान की उम्मीद तो है हमें।
अच्छा, आ, क्या ये बात सही है कि ये जो घटना हुई है ये एक इसके बहाने ही सही, लेकिन आप अपनी और दूसरी समस्याएं जो हैं वो भी उठाने में कामयाब हो पा रहे हैं जो पहले कोई सुन भी नहीं रहा था?
हाँ, ये तो हुआ है कि हम अपनी जो बाकी जो लैंडलॉर्ड से दिक्कत हुआ करती थी रेंट को लेके, लाइब्रेरीज को लेके, वो हम सारी प्रॉब्लम्स है कि हम उन्हें और आगे रख सकते हैं, अच्छे से आगे रख पाएंगे हम।
हाँ, जैसे आप किराए पे रह रहे हैं तो वो तो कभी सुन सुन भी नहीं रहा होगा कोई अभी तक, अब लेकिन आप सुन रहे हैं।
जी बिल्कुल, आप सुन रहे हैं, अब लोग तो सुन रहे हैं।
हाँ, तो कम से कम दुर्भाग्यपूर्ण है, लेकिन अच्छा है कि इस घटना के बाद ही सही इस पर फोकस हो रहा है।
बस कंटिन्यू रहे, ऐसा ना हो कि महीना भर हवा चले और फिर बाद में गायब हो जाए, ऐसा ना, कंटिन्यू रहे, फोकस्ड रहे, ये ना हो कि बस अभी ध्यान दे दिया और बाद में चले गए, ऐसा ना हो।
हाँ, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया।
Okay, thank you.
दिल्ली से मैं Sharad Sharma, N D T V India.